पर्यावरन तिन के मौके पर आज सुबह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधीजी ने अपने निवास में पेड़ लगा कर इस मुहिम का प्रारंब किया है अभी पर्यावरन भवन में दोनों प्रसित खिलाडी विराट कोहली और सुशिल कुमार दोनों के हातों से हम पेड़ लगा रहे हैं और यह आगे सिलसिला बढ़ेगा आज गोपर में सचिन तेंडूल कर भी मुंबई में और अन्य खिलाडी भी वहां लगाएंगे कल कलकत्ता में भी अपनी टीम पहुंच रही है वो भी सामिल होगी आज वड़ोद्रा में युसूफ और इर्फान पठान और नरेंद्र हिर्वानी और संजे जग्दाय और बाकी खिलाडी इंदोर में लगा रहे हैं तो यह सारे देश भर में कि खिलाडियों के पहल है और परियावरन के सवरक्षन के लिए सभी है प्रति पद्दा है इसी का ये कारेक्रम है कि अगया होगया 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 है थैंक्यों प्रश्जिव एम्हाने सब्सक्राइब अश्चिशें था दिज प्रश्चिश खिर्ध नुट्डेश्ट्री तर्देश अमारी बीज माचूद फिक्याथ कि खिलाडी श्री विरागोई जी हाँ शर्शी शेकर जी आज यहां से जल संसाधन मंत्रा ले में सच्चिव बन कर जा रहे तो उनको बधाई भी देते हैं और पौधा भी देते हैं जामसे बत्ने लिए सिंदेस्टेते लिए लिए्या प्डार लेचाह草 बुछ早़ श्चिव देते हैं है नाज भन् snippसिन ट्योगा तरओननि play टारी आ तो सीजिघ टिजगे जिर्ग इनु शे इन्यौ रिकार्था पोछ нравματα इन्यौ टीरिदे घ्लिज तौर्था 1 तौर्था bole एंथो लिषांगीज एंड में एंति तौर्तिधे दे लिए चिंट्र प्रीं रिज़िछ बहु Tasadu चलम पेसिका बिलती हैंज pastor mивως fewous look is अब्रवीजिज इन ऊंग्रेशीज टोसे लिए लिए के लिए इन प्रादिशिय प्रवर्ट्राइब्स घर ट। आ को अग्राशश जरेख फेलिए अमझस का लिए निए्टरो और्ट यज ऑने कर दोगी इंगुंग शिवे उनिया। खर प्यादेब आएली संने को प्रीज अनिम अनिमेल इसक अँटरी संवेश अनिक्रश जेसंट अनियक्टा जिसमेशन आफर टो इनिम थे अनिम्य इसटीडिव अनिमान शिसी आजित एंप इनिम इसे से इस इंप दिधूबरे. ा है, Kimberly connected me to suffering from India for the first time. It's a matter of great pride to announce that Zoological Survey of India will be completed hundred years on 1st July GIS 216, a major milestone in the year in the history of progress and development of institutions serving the nation. we all like to congratulate the directors that decide and the staff please give them a big hand because it's a very important publication I'll request the award consists of medal a merit certificate and a cash price of 10,000 ladies and gentlemen please give a big hand to this little girl this child is our country and we do not work that in this country there will be such children in this country and we will continue with the family of Pariawaran please give a big hand with the children with very fast-paced biosensor which holds the capacity to desulphurization of mineral and fossil fuel please once again give a big hand to all the winners ladies and gentlemen it gives me immense pleasure nature conservation through maintenance of plant collection conservation research training environment education public awareness aesthetics and recreation financial resources for development and maintenance of bjr will be shared between this ministry and noida and the basis of 5050 this ministry through botanical survey of india and noida shall establish appropriate institutional mechanism for making making up development works and be able to connect with the community of india and nara से बात करने पर तो निश्चित उससे एक संदेज जाता है आज विश्व पर्यावरण दिन है 40 साल पहले इसकी पहल हुई क्योंकि तब एक नई चेतना जागी एक नई ज्यान हुआ कि विश्व का तापमान बढ़ रहा है जलवायू परिवर्तन हो रहा है फिर उसका अब बहुत सारा 40 साल में सामगरी आई लेकिन तेजी से विकास भी होता रहा प्रदूशन भी बढ़ता रहा आबादी भी बढ़ती रही साट साल पहले मैंने जब पढ़ाई शुरू की तब तीन अरब लोग तीन सो करोड आबादी थी आज साथ सो करोड हो गई साथ अरब ये बहुत बड़ा चैलेंज है पृत्वी तो उतनी है लेकिन पृत्वी पर लोगों की संख्या बढ़ी प्राणियों की संख्या भी बहुत है और सबका जीवित रहना जरूरी है ये चलाचर सुष्टी है पृत्वी जल वायू आकाश अगनी इन्ही तत्वों से बनी है इ इनका संतुलत भी बनाए रखना है मुझे लगता है परियावरण विभाग का मैंडेट क्या है यही मैंडेट है और इसको हमने साफ शब्दों में कहा साफ सुत्री उर्जा साफ सुत्रा परिसर साफ सुत्री हवा साफ सुत्रा पानी और ज्यादा हरा भरा यही हमारा मैंड है उसी पर हम चलेंगे और इसके लिए जना अंदोलन चाहिए जुनता की सभागिता चाहिए और इसलिए हमने आज दर्खास की थी और मुझे बहुत खुशी है कि आज के हमारे इस परियावरेंट दिन की मुहिम की भारत की शुरुआत भारत के लाडले प्रधान मंतरी नरें उपर सुनोगे उन्होंने ये कहा कि जैसे हमें हमारे पास स्कूटर होने का गर्व होता है अच्छा लगता है हमारे पास घर होने का अच्छा लगता है हमारा कोई छोटा ठेला भी हो तो हमें अच्छा लगता है कि मेरा ठेला है कोई काम कर रहा हूं अपनी हर चीज का हमें बिम्हान होता है गाड़ी का होता है घर का होता है ठेले का होता है वेसं हमें पेड़ लगाने का और हमारे पास इतने पेड़ है ये बताने का अभी हमें गरो होना चाहिए ये जुड़ना चाहिए ये प्रधानमति जिन्याग अपील की और इसलिए इस सरुष्टीक में जो रचना है मनुष्य कार्बन डायकसायर दॉए चोड़ता ऑक्सीजन लेता है वन्सपती ऑक्सीजन छोड़ती है और कार्बन डायकसायर दॉए लेती है तो यहीं तो balance है लेकिन जब अध्योगी की तरक्की होने लगी तो ज़्यादा कार्मन डाइक्साइड हुआ यूँ सारा आ गया और कार्मन उत्सरजन के कारण आज एक समस्या पैदा होगी अब इसका निजात करना है हाथ पर धरे पर धरे रहकर नहीं बैठ सकते और इसलिए पेड लगाना एक पहल है और विराट कोलियो और सुशिल कुमार दोनों आये यहाँ यह भी एक संदेश है आज मैं यहाँ से जा रहा हूँ दोपर मुंबई में वहाँ सचिन तेंडूल का राजिंग के रहने और यह भी आपने पेड लगाएंगे और इस मुहिम में शामिल हो रहे है कल हमारी कलकता में टीम पूरी मिल रही है वहाँ भी वो शामिल होगी अभी इंदोर में और बडोरा में यूसुप पठान इर्फान पठान नरेंदर हिर्वानी बाकी खिलाडी भी लगा रहे है खिलाडियों के तरब से यह पहलाई कि हम शामिल होंगे तो यह मुझे लगता है समाज का हर घटक अगर इस तरह से इस मुहिम में जुड़ेगा तो हम पर्यावरन के रक्षा ठीक तरीके से कर पाएंगे आज मैं यहाँ से एक जा रहा हूं कारिकम में विश्णोई समाज का कारिकम है चार-पाच हजार लोग जमा हुए है विश्णोई समाज एक ऐसा है यह जंगल का निर्बान यह जंगल जो बना रहा है देश भर में और दुनिया भर में यह लोगों ने किया है जंताने किया है उसकी रक्षा भी जब पेड काटने लोग आते थे तो उन्होंने बलिदान दिया समाज ने सेकणों लोगों ने बलिदान दिया पेड़ों के बचाओ के लिए तो ये एक अद्भुत काम इतियास में हुआ है उन्होंने प्राणियों की भी रक्षा की है तो प्राणियों और सारी चराचर सुष्टी की रक्षा करने वाले विश्णोई समाज के अंदोलन में भी मैं जा रहा हूँ और फिर कल हम पूना में एक नए कारिकम को शुरुवात कर रहे है वो कारिकम है कि वनोध्यान नागरी वनोध्यान योजना का आरम करने जा रहे है क्योंकि शेहर में बगीचे होते हैं उद्यान होते हैं लेकिन वन नहीं होते है वन की जमीन है लेकिन वहाँ वन नहीं है फिर आकरमन होता है फिर जुग्या बेटती है उसके बजाए वहाँ वन हो और अर्बन फॉरेस्ट्री इस अन्यू तिंग और वो जगा जगा आए तो वो फेपडे तयार करते है शेहर के अभी हम उत्तरपते सरकार के साथ नोएडा में एक बड़ा बोटानिकल गार्डन जो बनाने का M.O.U. किया है उसका भी महत्व है क्योंकि ऐसे हर राज्य सरकार आ गया है मैं अभी राजस्तान में गया था उदर पिर का बायर डाइवल सिटी पार्क भी हमने ऐसे सहयोग से ब बढ़ रही है कि परेवल इनके रक्षा के लिए हमें सब कुछ करना चाहिए आज प्लांट डिस्कोवरी और एनिमल डिस्कोवरी यह दोनों के लिए जो यह दिखो एक मैं जहां जहां जाता हूं मुझे आश्यर होता है प्रकृति का ने जीव पैदा होते हैं यह जीवमान जीवमान लिविंग ऑर्गानिजम होता है तो यह जीवमान व्यवस्ता है प्रकृति की इसलिए ने प्राणियों की पहचान होती है ने वनस्पतिया आती है, उसकी पेचान होती है ये काम हारे-मारे वईज्ञानी करते है उनको भी मैं बधाई देता हूँ जिनको, जिनोंने ये प्लान डिस्क्रवडी आनिमल डिस्क्रवडी किया है उसमें जानकी अमल नैशनल अवार्ड जो दिया है हंहारे तीनों साइंटिस्ट वो भी आपने एक शेत्र में इसा क्राम कर रहे हैं जिसका इस प्रकृर्थी की रक्षा के लिए है जैसे पहले प्रकृती वंदना हुई थी उसमें कहा था जिसने हमें वन दिया भोजन दिया, पोशन दिया चमन दिया, वन दिया, संसाधन दिया उस प्रकृती के हम वंदना करते हैं तो ये जो करने वाला है इसके ही ये सारे खिलाडी है यही टीम है जो काम कर रही है और मुझे खास बदाई देना है हमारी Young Environmentalist of the Year की आवार्ड की जो विजेता है उसको बहुत बदाई क्योंकि एक बार पर्यावरन का मन में अगर तो सारी जीवन प्रणा लिए हम घर से बाहर निकलते समय इलेक्टिकल स्वीच आफ करते है क्या हम पानी का नल का तुरन बंद करते है क्या हम क्या पानी की कम उपयोग कर रहे है क्या हम सभी इंडस्ट्री को भी कह रहे है कि आप जितना पानी यूज़ कर रहे है उससे आदा करो उसका भी जो वेस्ट होगा उसको ट्रीट करके वही री यूज करो हर्वेस्ट करो, री साइकल करो ये सब मंत्र है पर्यावरन के क्योंकि लोगों के आबादी बड़ी है उसको तो कम नहीं कर सकते तो उसको सम्हालने के लिए एक ही पृत्वी है उसको बचा कर ही रखना चाहिए और इसलिए आज का दिन एक पुना संकल बदो होने का है मैं आखिर में इतना ही कहूंगा कि ये ये आप सब का अंदोलन है ये सरकार का काम नहीं है केवल सरकार कानून करेगी अपने देश में दुर्भाग यसे कानून का अमल बहुत कम होता है हमने ये तई किया है कि अब सरकार दूसरे वर्ष में प्रवेश किया है तो अभी साल हमारा सारा जोर इन्फोर्समेंट पे रहेगा कानून और नियमों का अमल हो यही हमारा प्रण रहेगा यह हमारे तरफ से हम करेंगे लेकिन हम लोगों को भी चाहेंगे कि लोग इस सारे अंदोलन में सहवागी हो लोग इस में जुड़े यह लोगों का जब आंदोलन होगा तभी परयावरण का रक्षा होगी तभी हमारा जीवन सुषे ही होगा तभी जैसे महात्मा गांदी कहते थे कि हमें ये पृत्वी पुर्वजों से नहीं मिली है हमें ये पृत्वी आने वाली पीडियों पर उधार पर मिली है उसके हम देखरे एक देखभाल ऐसी करेंगे कि जिरसे हमीं मिली उससे बेहतर बनाकर हम ने पीडियों को देगे ताकि वो कहेंगे कि हमारी गुजरी पीडियों ने बहुत अच्छा काम किया और इसी के लिए सारा जंता का सहोग चाहिए यही आंदोलन का और यही आवान करता हुआ मैं आप सब का फिर से ते दिल से अभार शुक्र गुजार हूँ बहुत बहुत बढ़ाई